नॉर्थ ईस्ट पॉलिसी के अंतर्गत पूर्वोत्तर में इंटरनेशनल कनेक्टिविटी पर भी ध्यान दी जा रही है। अगरतला अकुरा रेल लिंक परियोजना, अगरतला को अकुरा में बांग्लादेश रेलवे नेटवर्क से जोड़ेंगे। इस रेल नेटवर्क के द्वारा अपने पड़ोस देश के साथ ट्रेडिशनल और हिस्टोरिक रेल कनेक्टिविटी और मजबूत होगा। एक बार इस रेलवे नेटवर्क चालू होने के बाद कोलकाता और अगरतला के बीच यात्री और गुड्स की ट्रांसपोर्ट के लिए यात्रा का समय कम होगा, खर्च भी कम होगा। टोटल लेंथ इसका बारह पॉइंट दो छह किलोमीटर है, बारह पॉइंट दो छह किलोमीटर है। उसमें मिनिस्ट्री ऑफ डोनर के द्वारा पाँच पॉइंट चार छह kilometre Indian side Indian side हम चार सौ पाँच सौ अस्सी करोड़ डोनर डिपार्टमेंट खर्च कर रहे हैं और छह पॉइंट आठ किलोमीटर वो बांग्लादेश साइड होते हैं, वो भी पैसा भारत सरकार और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा हम खर्च कर रहे हैं, क्योंकि हमारे लिए उस रोड कनेक्ट ट्रेन कनेक्टिविटी बहुत प्रमुख है। इससे दृष्टिकोण से एमई के द्वारा तीन सौ बानवे करोड़ इस बांग्लादेश ट्रेन कनेक्टिविटी के लिए खर्च कर रहे हैं। इंडिया साइड रेलवे ट्रैक का पूरा वर्क अभी पूरा होने का टारगेट है, जून बाईस को इंडिया साइड पूरा होगा। बांग्लादेश छोड़ रहा है वो भी काम अपना है, मगर अलग अलग कारण से वो काम थोड़ा स्पीडी नहीं हुआ। वो भी इस साल जो बाईस एंड तक पूरा करना चाहिए, ऐसा लक्ष्य है। Kaladang multi modal transit transport project और ट्रिलाटरल हाईवे प्रोजेक्ट भी हिस्टोरिक स्टेप है। ये परियोजना म्यांमार के सिटवी पोर्ट के माध्यम से नॉर्थ ईस्ट को साउथ ईस्ट एशिया के साथ म्यांमार और थाईलैंड से सीधा जोड़ेंगे। या ट्राइलैटरल हाईवे जिससे लोग नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट एशिया के बीच ड्राइव कर सके। म्यांमार के साथ कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए टामू मोरे और रिच तक वतार रिच जोक वतार में two international entry exit point operationalise किए गए हैं। मैं अभी बताना चाहता हूं, दुबई में ये वर्ल्ड एक्सपो मार्च चार तारीख से सत्रह तारीख तक दुबई में नॉर्थ ईस्ट का एक्सपो, नॉर्थ ईस्ट में इन्वेस्टमेंट लाने के लिए पंद्रह दिन का हम एक्सपो नॉर्थ ईस्ट के बारे में नॉर्थ ईस्ट स्टेट गवर्नमेंट से मिलकर सात आठ आठ गवर्नमेंट मिल मिलकर हम दुबई में एक्सपो कर रहे हैं। इसके अंदर इन्वेस्टमेंट अलग अलग दुनिया से नॉर्थ ईस्ट में लाना चाहते हैं, ये हमारा प्रयास है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास जो प्रधानमंत्री जी का लक्ष्य है, इस मूल भावना से पूर्वोत्तर क्षेत्र में आठ सात स्टेट्स को आठ स्टेट्स को अट्ठाईस डिस्ट्रिक्ट का अंडर डेवलप्ड ब्लॉक्स हम पहचाने हैं।
अध्यक्ष जी, सेंटर सेक्टर्स का स्कीम्स अलावा फ्लैगशिप प्रोग्राम्स सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जनधन योजना के तहत पूर्वोत्तर राज्यों में आज चार सौ चौंतीस लाख अकाउंट्स खोले गए हैं। आयुष्मान भारत तहत, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में बहुत जरूरी है आयुष्मान भारत के दृष्टिकोण से, इसमें चौदह लाख करोड़ का चौदह लाख का फैमिलीज का आज आयुष्मान भारत का कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन किया है। मनरेगा मनरेगा के अंतर्गत दो टू हंड्रेड दो हजार सोलह से दो हजार सोलह से हाल तक मनरेगा के अंदर इकतीस हज़ार करोड़ खर्च किया है और एक सौ चौदह करोड़ मैंडेस मांडेस क्रिएट किया है। जल जीवन मिशन दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया है। अभी तक अभी तक चौंतीस लाख घरों को कुल कवरेज पचास परसेंट है। टैप वाटर कनेक्शन का दिए गए हैं, कुछ पाइपलाइन में भी है, वो सैंक्शन हो चुके हैं। ये नेशनल एवरेज से, जो जल जीवन मिशन का नेशनल एवरेज से नॉर्थ ईस्ट में बढ़ा है, ये बहुत खुशी की बात है। आदरणीय अध्यक्ष जी, मुझे इस बात की खुशी है कि आज नॉर्थ ईस्ट रीजन में development, tourism, connectivity, culture, hope, aspiration और अपॉर्चुनिटीज के लिए डेस्टिनेशन हब बनाने के रूप में जानते हैं। माननीय चेयरमैन जी, डेवलपमेंट के लिए मोस्ट फंडामेंटल रिक्वायरमेंट पीस और स्टेबिलिटी होती है। आज जब हम नॉर्थ ईस्ट को देखते हैं तो हम बड़े स्केल पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट देखते हैं। हम इन्वेस्टर को नॉर्थ ईस्ट में अपॉर्चुनिटीज के बारे में संपूर्ण प्रयास करते हैं। पूरे भारत के लोग नॉर्थ ईस्ट संस्कृति को और नए अवसरों के बारे में अधिक जानना चाहते हैं। माननीय अध्यक्ष जी, नॉर्थ ईस्ट ये युवाओं में आज हाई एस्पिरेशंस के साथ उनके डेवलपमेंट और आगे बढ़ने का नए अवसर आज मिलने का भारत सरकार प्रयास करे। इसके मुख्य कारण है नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में शांति और खुशहाल का नया दौर शुरू हुआ है, जिसका वजह से आज विकास के बारे में नया गति मिल रही है। खेल कूद में बढ़ावा देने के लिए मोदी सरकार ने मणिपुर में छह सौ तैंतालीस करोड़ से नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी, पहला नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी भारत का नॉर्थ ईस्ट में मणिपुर में खोलने का निर्णय भारत सरकार ने लिया है, क्योंकि उत्तर पूर्व क्षेत्र में खेल प्रतिभा बहुत अधिक है। ओलंपिक्स में नॉर्थ ईस्ट के युवा खिलाड़ियों ने अलग अलग फील्ड्स में मेडल्स लाए हैं, ला रही हैं, लाएंगे भी आने वाले दिन में। इसमें मेरी कोम, मीराबाई चानू, लोविलिना बोरगैन कैसे खिलाड़ियों में नॉर्थ ईस्ट के से आकर देश का रोश नाम दुनिया में रोशन किया है। आदरणीय माननीय अध्यक्ष, ये नरेंद्र मोदी जी सरकार में आने के बाद एक एक उनका जो ओलंपिक्स में खिलाड़ी अगर इंटरव्यू किए तो वो एक खिलाड़ी था अध्यक्ष जी, उनका हेल्थ ठीक नहीं था, वो अमेरिका में जाना चाहती थी। पूरा भारत सरकार के खर्च से उनको अमेरिका भेजाकर, उनका कोच को अमेरिका में जाकर उनको कोचिंग देकर आज ओलंपिक्स मॉडल वो लाए। इतना कमिटमेंट के साथ भारत सरकार एक एक कोच को ट्रेनिंग देने के लिए प्रयास कर रही है।